Hi everyone, welcome back to my cooking blog. तो आज की रेसिपी जो मैं बनाने जा रही हूँ ये है suji ka cheela. और suji ka cheela जो है ये खाने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, साथ के साथ ब्रेकफास्ट के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है। तो यहाँ पे मैं बनाने जा रही हूँ suji ka cheela. तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी सूजी ले ली है और साथ के साथ मैंने आधी कटोरी दही ले लिया है। और जितना आप सूजी के चीले के लिए जितनी कटोरी आप सूजी लेंगे उसका आधा ही आपको दही लेना है। तो यहाँ पर मैंने एक बाउल में, ये बड़े बाउल में मैंने सूजी कर ली और मैं इसमें ये दही डाल के इसे अब मिक्स करके अच्छे से इसका बैटर तैयार कर लूँगी। तो दही मिलाने के बाद मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया और पानी मैं थोड़ा थोड़ा करके ऐड करूँगी, क्योंकि अभी जब मैं इसमें पानी ऐड करूँगी तो ये जो सूजी है हमारी फूल के सारा जो पानी है वो सोख लेती है, एब्जॉर्ब कर लेती है। तो इसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया, हाफ टी स्पून, और इसको मिक्स करके अच्छे से चला लूँगी। और मिक्स करने के बाद मैं इसे आधे घंटे के लिए रख दूँगी ढककर, और आधे घंटे बाद हम इसका चीला बनाएंगे। तो इसके बाद यहाँ पर मैं वेजीज़ चॉप्ड कर लूँगी। तो यहाँ पर मैंने वेजीज़ में दो टमाटर ले लिए हैं, दो प्याज ले लिया है और दो हरी मिर्च ले ली है, साथ में एक शिमला मिर्च ले लिया है। वेजीज़ आप अपने अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं, आपको जो पसंद हो इसमें खाने में आप वो भी इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये सारी चीज़ें छोटी-छोटी बारीक चॉप्ड कर ली हैं बिल्कुल चॉपर में, क्योंकि हमें जब इसमें चीले में वेजीज़ डालनी होती है तो बिल्कुल बारीक कटी होनी चाहिए। तो ये चॉपर में बहुत अच्छे से बारीक कट जाती हैं। तो यहाँ पर मैंने चॉपर यूज़ किया और इसमें सारी वेजीज़ एक साथ डाल के मैंने चॉप्ड कर लिए। तो हाफ एन आवर हो चुका है और हमारा बैटर जो है सूजी का वो बहुत अच्छे से तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना अच्छे से ये फूल चुकी है सूजी। तो यहाँ पर हमारा बैटर तैयार है। अब मैं इसमें ये सारी वेजीज़ जो हैं ये सारी मिक्स करके इसमें डाल दूँगी। अभी मैंने इसमें थोड़ी वेजीज़ डाली हैं क्योंकि जो हमारा बैटर है बैटर के अकॉर्डिंग इतनी वेजीज़ काफ़ी हैं। तो इसके बाद मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो वेजीज़ मिक्स करने के बाद मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया क्योंकि हमारा जो बैटर है ये ये हल्का सा थिक हो रहा था। तो इसमें मैंने हल्का सा पानी ऐड करके इसे मिक्स करके चला लिया है। अब हमारा जो बैटर है ये चीला बनाने के लिए बिल्कुल परफेक्ट तैयार है। तो अब मैं चीला इसका बनाऊंगी। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले फ्राई पैन ले लिया है और इसको मैं हल्का सा गर्म होने दिया था और इसके बाद मैंने इस पर ऑयल स्प्रेड करके इसे फैला दिया है। और अब मैं इसमें ये बैटर फैला के इसे ऐसे पतला पतला इस तरीके से आप फैला देंगे। suji ka cheela बनाने के लिए जब आप बैटर फैलाते हैं तो ये हल्का सा चिपकता है, तो बिल्कुल हल्के हाथों से आप इसे फैलाएं ताकि ये चिपके नहीं। और इसे मैं हल्का सा नीचे से गर्म होने दूंगी और इसके बाद मैं इस पर थोड़ा सा ऑयल स्प्रिंकल करूंगी, हल्का सा ऑयल ऊपर से डालूंगी ताकि जो ये ऊपर से suji ka cheela है ये भी हल्का सा पक जाए। तो इस तरीके से ऑयल बस थोड़ा सा ही आपको चारों तरफ फैलाना है। और अब मैं इसे जब तक पकने दूंगी जब तक ये नीचे से अपने आप हल्का हल्का सा पकने ना लगे तब तक आप इसे नहीं पलटेंगे, क्योंकि जब ये हल्का हल्का पक जाएगा तो ये ऑलरेडी अपने आप साइडों से हटने लगेगा। तो जब तक ये पकेगा नहीं तब तक आप इसे नहीं हटाएंगे।
तो चीला हमारा एक तरफ से पक चुका था और मैंने इसे दूसरी तरफ से भी पलट के हल्का सा सेक लेना है। और हमारा जो चीला है ये बिल्कुल बनकर तैयार हो चुका है। और चीला जब हमारा एक तरफ से पकने लगता है तो वो अपने आप तवे पे छूटने लगता है, फ्राई पैन पे। तो इस तरीके से जब हमारा चीला तैयार हो जाता है तो ये पलटने में आसानी रहती है और ये चिपकता नहीं है बिल्कुल भी। तो यहाँ पर मैंने इस तरीके से चीले जो हैं ये सारे एक एक करके सारे तैयार कर लेने हैं। जितना भी मेरा बैटर है ये मैं सारे चीले एक एक करके बनाकर रख लूँगी।
और suji ka cheela जो है ये थोड़ा सॉफ्ट होता है, सूजी बहुत सॉफ्ट होती है, तो इस वजह से ये हल्का सा टूटने लगता है। तो बस आप ध्यान रखें, बिल्कुल हल्के हाथों से इसे पलटें। तो यहाँ पर मैंने इस तरीके से सारे जो चीले हैं वो बना के रख लिए हैं और आप देख सकते हैं हमारा जो चीला है वो बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हो चुका है और बहुत सॉफ्ट है, बिल्कुल मुलायम है। और मैं इसे हल्का सा तोड़ के आपको दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट चीला हमारा बनकर तैयार हो चुका है। तो इसके बाद बस इसे आप चटनी के साथ सर्व करें और इसे एंजॉय करें। और अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरी इस रेसिपी को लाइक ज़रूर करें, साथ में कमेंट सेक्शन में बताएं कि मेरी रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिले।